हेलो फ्रेंड, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, जैसे कि आप मेरे वीडियो के टाइटल और थंबनेल में देख ही चुके हैं कि आज मैं आप लोगों को कौन सा जानकारी देने वाला हूं। जी हां दोस्तों, जो आप मेरे वीडियो के माध्यम से पौधा देख रहे हैं, इसके बीज से गंजे सर पर बाल आना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, हर कोई खूबसूरत दिखना चाहते हैं, हर कोई अच्छा दिखना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों अगर उम्र से पहले आपके बाल झड़ जाएं या आपके बाल दोस्तों हेयर फॉल होने लगे, झड़ने लगे, तो ये सबसे बड़ा परेशानी का कारण बन जाता है। गंजेपन सर को देख करके बहुत से लोग मजाक भी उड़ा देते हैं। इसलिए दोस्तों समय रहते अगर इसका उपचार नहीं किया जाए तो पूरे शरीर शरीर से, है ना, मतलब पूरे सिर से बाल झड़ने लगते हैं। फिर बाद में चल करके आप कितने भी परेशानी कर लीजिए, कितने भी दवा लगा लीजिए, बाल नहीं आने वाले। तो मेरे वीडियो में देख सकते हैं दोस्तों, इस प्रकार से पौधे हैं, इसका देख लीजिए। इस पौधे से आपके गंजे सर पर बाल आ जाएंगे, हंड्रेड परसेंट मैं आपको गारंटी देता हूं। लेकिन आप सही तरीके से मेरे वीडियो में बताए गए तरीके को करेंगे, मेरे वीडियो में बताए गए विधि को करेंगे, तब आपके गंजे सर पर बाल आएंगे। तो देखिए ये पौधा ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, ये रतन जोत के पौधे हैं। रतन जोत के पौधे से पेट्रोल बनाए जाते हैं। और दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, चाहे आप किसी भी स्टेट से हो, किसी भी राज्य से हो, रतन जोत के पौधे आपको बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। आपको नहीं मिलते तो नर्सरी से भी बाई कर सकते हैं, वहाँ पे भी इसका पौधा लगाया जाता है। तो रतन जोत के आपको बीज निकालना है। रतन जोत का फल इस प्रकार से होते हैं, है ना, हाथ में हमने रखे इस प्रकार से देख लीजिए। तो ये रतन जोत का फल है। तो रतन जोत के फल का बीज इस प्रकार से आपको निकाल लेना है, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। इसके बाद इसके बीजों को पीस करके इसके बीज में नीम का तेल मिला करके गंजे सर पर लगाना होता है, पेस्टा बना करके। अगर कोई भी सज्जन, कोई भी व्यक्ति एक महीने तक गंजे सर पर अगर इसका पेस्ट को लगाते हैं तो गंजे सर पर बाल आ जाते हैं। बिल्कुल ही गंजे सर पर छोटे छोटे बाल आना शुरू हो जाते हैं। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो केवल इसके चार से पाँच दिनों की प्रयोग से ही आपके बाल झड़ना रुक जाते हैं, बालों को मजबूती प्रदान करता है। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहूँगा, जो लोग काफ़ी सारे दवा प्रयोग कर चुके हैं, बहुत सारे हज़ारों रुपये खर्चा कर चुके हैं, सर पर बाल नहीं आ रहे, तो छोटा सा फ्री का घरेलू दवा करके देखे, गंजे सर पर बाल आ जाएंगे। इधर उधर की फालतू का पैसे बर्बाद मत करें, क्योंकि ये तरीके से हमने बहुत से लोगों के गंजे सर पर बाल उगवाए हैं। तो ये थी आज की छोटी सी जानकारी। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।